नमस्कार दोस्तों, मैं विजय कसाना DIGITAL FREE SHIKSHA के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, HSSC CET वालों के लिए अभी-अभी बड़ी खबर आई है। इसके अलावा नई भर्ती के बारे में भी नया अपडेट आया है। अगर आप पूरी इन्फॉर्मेशन देखना चाहते हैं तो वीडियो अंत तक ज़रूर देखें और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो साथियों चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि हरियाणा का एकमात्र विश्वसनीय चैनल जो आप तक सटीक खबरें सबसे पहले पहुंचाता है। चलिए अब देख लेते हैं आज की नई अपडेट। ये देखिए साथियों, हरियाणा के एसटेट पास युवाओं को झटका, अभी वैधता अवधि बढ़ाने का फैसला नहीं हुआ, ये बात कही है शिक्षा मंत्री जी ने। लेकिन अब मुद्दा आ रहा है अपने को तो सीईटी के बारे में ये खबर देखनी है जो बड़ी अपडेट है, क्योंकि एसटेट वाला जो मसला है इसके बारे में हम कल ही वीडियो बनाकर आप तक जानकारी प्रोवाइड करवा चुके हैं। तो साथियों, पहले सीईटी से पहले जो एचएसएससी की नई भर्ती आने वाली है उसके बारे में बात कर लेते हैं, जो हमने थंबनेल पर भी लिखा था। हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग यानी कि एचएसएससी ने टीजीटी पदों की भर्ती का विज्ञापन जारी कर दिया था, मगर आवेदन करवाने से पहले ही रोक दिया। स्कूल शिक्षा विभाग से कुछ स्पष्टीकरण मांगे गए थे। इसमें से मुख्य तौर पर खेल कोटे के आरक्षण का मुद्दा था, मगर 22 नवंबर तक स्कूल शिक्षा विभाग ने इस संबंध में कोई स्पष्टीकरण नहीं मिला है, जिसके कारण इन पदों के लिए आवेदन नहीं भरे जा सके। अगर आवेदन भरने शुरू कर देते तो कुछ भावी शिक्षकों की एसटेट की जो वैधता है वो अवधि समाप्त होने से पहले आवेदन भरे जा सकते थे। लेकिन साथियों, अब उनकी भी परेशानी का सबब बना हुआ है कि उनकी एसटेट है वो वैलिडिटी ख़त्म हो जाएगी। इसके अलावा सीईटी वालों के लिए ये खबर आ रही है। देखिए, आपको पता है कि सी अब की बार जब सीईटी एग्ज़ाम लिया गया उसके बाद बोला गया था कि जो ओएमआर कॉपी है यानी कि कैंडिडेट के पास वो कॉपी पहुंचाई जाएगी, कैंडिडेट डाउनलोड कर सकता है, तो वो कब तक पहुंचाई जाएगी उसके बारे में इसमें बताया गया है कि ग्रुप सी के पदों के लिए हुए सीईटी टेस्ट की उम्मीदवार ओएमआर सीट मंगलवार तक पंजीकृत नंबरों पर अपलोड होने की जानकारी दी गई थी। मंगलवार को आयोग के सचिव विराट ने पूछने पर कहा कि अभी ओएमआर नहीं मिलेगी। उन्होंने कहा है कि अभी आंसर की भी अपलोड नहीं होगी। परिणाम जारी होने से 15-20 दिन पहले ही आंसर की अपलोड होगी। यानी कि साथियों, हो सकता है आपका जो रिजल्ट है वो भी दिसंबर लास्ट तक जारी किया जाए, क्योंकि अगर 15 दिसंबर की जो बातें की जा रही थी तो उस हिसाब से 15-20 दिन, 2-3 दिन बाद ही बचेंगे, यानी कि 15-20 दिन का ही अंतर रहने वाला है, ज़्यादा समय नहीं बचा है। लेकिन हो सकता है आपका रिजल्ट दिसंबर लास्ट तक दिया जाए। फिर भी साथियों, दिसंबर लास्ट तक भी अगर सीईटी का रिजल्ट आता है तो उसको भी हम ज़्यादा लेट प्रक्रिया नहीं कह सकते, अगर आता है तो। तो साथियों, ऐसे ही और अगर नई कोई अपडेट आती है वो भी आपके साथ तुरंत शेयर की जाएगी, इसलिए वीडियो के लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। अपना महत्वपूर्ण समय देने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।